हेलो फ्रेंट, मैं एजितेश रायell फ्रम राय क्लासेज इस वीडिएो में मैं लेक्शर में दिस्कश करने जा रहा हूं जो एंजिनिरिंग नेक्टीस का पेपर है कल 16 अगस्ट को एकेटिव का लाइस पेपर है और मैस्टेम्स का का पेपर तो इस विडियो में सारे सबस्ट में जो मुस्ट इप़ टोट कैसे जदी आप इन टॉपिक को कर लेते हो आपके बहुत अच्छी मार्ब अज ताप इन को जो जो टॉपिक मैं डिश्कस कर रहा हूं इसे रिलेटेट आप फर्मूले इसे रिलेट Cake प्रतू कर बहुत अच्छे से पढ़ना है और फो डाइट की सारा आपका मैं टू का जो पेपर है पेपर भी किलियर हो जाए और आपके अच्छे माक्स आए तो मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक डिसकस कर रहा हूं लाइक यदि आप यूनिट वन की बात करो तो यूनिट वन यूनिट वन में पहला टॉपी जो इंपॉर्टेंट है इस वाल्व दॉप तो डिफ्रेंशियल इक्वेशन डिफ्रेंशियल इक्वेशन तो इस से रिलेटेड जो गोश्चन आता है solve the given differential equation वो question आता है जिसमें हमारी equation जैसे आपको d2 y y dx square plus 6 d y y dx plus 9y equal to x e to the power x sin x और cos x मेरे काने में तीन function वाला एक सिस्कायर भी हो सकता है इस question में changes क्या होगा यहाप एक सिस्कायर हो सकता है दूसरा changes क्या होगा x e to the power x cos x की बहुत ही important topic है या फिर जदी sin x नहीं होगा तो केवल x e to the power x भी आ सकता है या फिर x sin x भी आ सकता है और e to the power x sin x भी जो maximum पूछा जाता है कि find the solution of the given differential equation LHS में कुछ भी हो आपको see find करना होता है और RHS में क्या करना होता है है पी आई फाइंड करना होता है क्यों क्योंकि जो solution होता है हमारा वाई एक्वेल टू क्या होता है cf प्लस पी आई तो यह question जो है बहुत ही important question है जो RHS में तीन function वाला हमारा क्या होता है maximum paper में पूछा जाता है को सेकेंड टॉपिक से होमोजीनियस होमोजीनियस डिफ्रेंशियल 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 होमोजीनियस होमोजीनिय पूट कर देंगे दीया धिटू वाई बाई दीएक शिस्कार होगा हम क्या करेंगे एक सिस्कार से मल्टिप्लाई कर देंगे और इसके जगे मि पूट कर कर देंगे D, D-1, D-2 into y और जो हम लेट कर लेते हैं हम जहाँ X है, X के जगह हम क्या लेट करते हैं? X equal to E to the power Z, तो Z की value क्या आजाएगा? Z is equal to क्या हो जाएगा? लोग है, तो जो भी हम CF PI लिखेंगे पहले, complementary function and PI, वो हम पहले Z के term में लिखेंगे, in terms of Z, लेकिन जो final answer लिखेंगे, जब Y is equal to CF plus PI, तो हम क्या करेंगे? पूरी equation को जो हम CF PI होगा, वो X के form में होगा, फाइनल answer लिखेंगे X, और जैसे यह values पूट कर देंगे हम, X dy by ds के जगह dy, X square d2y by dx square के जगह, d into d minus 1 into y, और X equal to E to the power Z, तो बिल्कुल यह पहले वाला जो topic है, जिसमें केवल CF और PI find करते हैं, जैसे CF find करने का अलग-अलग method है, वो आप मेरे वीडियो में जाकर के, Engineering Mathematics 2 के playlist में जाओ, playlist में जाकर के, Engineering Mathematics 2 में, जाकर के सारी वीडियो जिसे CF कैसे find करते हैं, PI कैसे find करते हैं, हम लोग आप जाकर के देख सकते हो, तो यह homogenous हो गया, next third topic है, method of, method of variation of parameter, method of variation of parameter, तो question में जेनरी लिखा रगता है, कि by using method of variation of parameter, जादी नहीं लिखा होगा, तो RHS में, जादी 10XO, 10X, जोड़ी नहीं, AX भी हो सकता है, 2XB, COTXO, CXO, CAUSEC, AXO, जेनरली हम लोग क्या करते हैं, method of variation of parameter से, question को solve करते हैं, तो इसका भी solution जो होगा, y equal to क्या होगा, CF plus PI, रही बात CF, तो जो CF होगा हमारा, उस same method से, जैसे हम इसके पहले वाले method से निकालेंगे, same method है, CF में कोई change age नहीं है, हाँ, PI equal to PI for particular integral, क्या होता है, UY1 plus VY2, Y1, Y2 कहां से find करेंगे, CF से, और U is equal to क्या formula हो गया, U is equal to होता है, minus integration Y2, capital X, Y1, Y2 dash, minus Y1 dash, Y2 into DX, Denominator दोनों क्या होता है, same होता है, यहां से PI और PI का फर्मूला होता है, होता है, P is equal to, PI is equal to होता है, UY1 plus VY2, और final जो solution होगा, हम कहां से लिखेंगे, लिखेंगे, Y is equal to CF plus PI, ठीक है, उन values को हम क्या करेंगे, उठा करके, पूट कर देंगे, वहीं क्या हो जागा, हमारा final solution होगा, फिर नेक्स्ट है, चौथा टॉपिक, बाइचेंजिंग, बाइचेंजिंग, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट, वेरियेबल, कैसे पाचानेंगे आप, तो लिखा रहा हैगा, इस एक्वेशन को हमें इस फॉर्म में लिखना होता है, D2Y by DZ square, प्लस P1, DZ by D, sorry, DYY, DZ, प्लस Q1Y, इक्वल टू, R1, पूरे जो गीवेशन है, उसको हमें इसमें लाके छोड़ना होता है, जहां पर P1 की फर्मूला, P1 इक्वल टू, D2Z by DX square, प्लस P, DZ by DX, नीचे क्या हो जाएगा, DZ by DX का whole square, Q1, Q is equal to DZ by DX का whole square, R1 equal to R DZ by DX का whole square, तो यह P, Q, R कहां से मिलेगा, तो जो भी standard equation होगी, उसको हम, D2Y by DZ, D2Y by DX square, P, DY by DX, Q1Y equal to R से, हम क्या करेंगे, value find कर लेंगे, फिर इस equation में जो हमारे equation है, इसमें put कर देंगे, तो यह हमारा फिर पहले वाला question हो जाएगा, फिर उसके help हम लोग क्या करेंगे, CA for P, I find out कर लेंगे, last topic है, जो 5th है, simultaneous, simultaneous, differential equation, तो यह कैसे solve करेंगे, कैसे पता से लेगा, तो इसमें दो equation दिया होगा, like, dx by dt, plus y, is equal to x, या 5x, similarly दिया होगा, dy by dt, plus x, minus 2y, equal to 0, मालो दिया है, तो जब भी 2 equation दिया होगा, है न, तब हम किस से solve करेंगे, मतलब किस का question होगा, simultaneous का होगा, और अहीं बात की solve कैसे करेंगे, तो जैसे आप solve करते हो, जैसे मालो आपको question दिया हो, आपने इसके पहले पढ़ा है, x plus y equal to 10 हो, 3x plus 2y equal to, मालो 5 हो, तो हम कैसे solve करते हैं, इसको 1 माल लेते हैं, इसको क्या माल लेते हैं, 2, तो या तो by elimination method, या by substitution method, तो elimination में क्या करेंगे, हम किसी एक के coefficient, मालो, x को cancel करना हो, इसमें 3 से multiply कर दिया, इसमें 1, तो हम किसी एक को cancel कर देंगे, फिर यहां से y की value निकाल लेंगे, जब y निकल जाएगा, यहां पर put करके इन दूने equation में, हम फिर किस की value निकाल लेंगे, x की value निकाल लेंगे, इस तरीके से हम क्या करते हैं, simultaneous differential equation क्या करेंगे, solve कर लेंगे, next, unit 2, unit 2 है, थोड़ी सी, तफ है, तो इसमें में ली क्या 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 पढ़ना है आपको, beta and gamma function, beta and gamma function, इनके formula याद कर लो, and its property, और इनके properties, basic formula याद कर लीजिए, और इनके properties हम याद कर लेते हैं, आपके दी, हमारे question उस पर क्या हो जाएगा, solve हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद तो सबसे important है, इस unit का है, वो है, diriclets, integral, इसका formula और इसका derivation paper में आता है, है, और इस application, and its application, तो जदी इसका formula डेराइब करने के लिए, लिखने के लिए नहीं आएगा, इससे related हमारा question 100%, एक question आपके 10 marks में, declet integral से आएगा ही, आएगा, फिर next है, application of, application of, definite integral for surface area and volume of volume of revolutions volume of इससे definite integral के हमारे question आ जाते हैं, मैं लिए आप इस unit में गामा बीटा कर लीजिए, उनके formula और उनकी properties और द्रिक्लिट इंटेग्रल को आप याद कर लीजिए, और उसके related 2-3 question है, जो paper में, पूछे ही जाते हैं, अब आते हैं, उनिट थर्ड में, इस में सबसे important है, four-year series, तो series का पहले formula की fx equal to हमारा होता क्या है, series बनती कैसे है, जैसे fx equal to a not by 2 summation n equal to 1 to infinitive an cos nx, n बराबर 1 to infinitive, bn sin nx, तो हमें 3 चीज़े find करना होता है, a not, an and bn, यह depend करता है, limit पे, आपको सारी limit के, जैसे 0 to 2 pi, जदी x की limit हो, तो क्या formula यूज करते हैं, जैसे formula है, जदी याद है, तो आप series बना लोगे, सबसे जो important है, minus pi to pi, यह question पूछा जाता है, जब limit minus pi to pi हो, तो हम function को check करते हैं, fx जदी हमारा even function हो, तो bn क्या होता है, 0 होता है, a not का formula क्या हो जाएगा, 2 by pi, 0 to pi, fx dx, और a n, इसी में, cos nx से multiply कर दू, मैं, 2 by pi integration, 0 to pi, fx, cos nx into dx, similarly, जदी function हमारा odd है, odd function, और अच्छी बात है, a not b 0, a n b 0, केवल और केवल bn find करना होता है, तो यह उसका formula क्या हो जाएगा, 2 by pi, 0 to pi, fx, sin nx, यह सारे आप detail में जा करके, मेरे वीडियो, मेंजिरिंग, मैथेमेटिक्स 2 में, for your series की सारे वीडियो, सारे question है, तो जो इस important question, topic के, for your series के, important questions, पहला, fx is equal to x sin x, जब limit हमारी minus pi 2, x sin x के जगह, cos x भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा, fx is equal to x square, जब limit हमारी, minus pi 2, तिसरा, fx is equal to x plus x square, जब limit हमारी, minus pi 2, चौथा, fx is equal to x sin x, या x cos x, जब limit हमारी, 0 to 2, फिर उसके बाद topic क्या है, एक है, half range, साइन सीरीज, इसके कोशन कर लेना है, वह से इन और वाला कॉंसेप्ट होगा, के वाल बी एन फाइंड करते हैं, similarly, half range, cosign series, और last topic है, इसका, change of interval, मतलब, constant limit दिया होगा, इतना topic कर लें, तो यह unit third क्या है, आपका solve हो जाएगा, मलब पूरी top maximum से लेवास आपका cover हो जाएगा, अब आते हैं, यूनिट fourth में, यूनिट fourth की discuss करेंगे, यूनिट fourth जो है, उसमें आपका complex variable है, जो top, मलब इस unit का नाम है, complex, इसमें जो important topic है, analytic function, प्रूफ करने के लिए आता है, given function, analytic और holomorphic भी बोलते हैं, holomorphic, जो CR equations है, second है, harmonic function, harmonic function, ठीक है, harmonic function कैसे find करते हैं, लपलास equation satisfy करना चाहिए, कोई भी given equation, जदि लपलास equation satisfy करेगा, तो क्या होगा, वो harmonic होगा, और analytic function में क्या करते हैं, जदि CR equation satisfy करेगा, तो क्या हो जाएगा, आपका, मतलब analytic function होगा, उसके बाद यहीं पर important topic है आपका, इसी में important topic की बात करेंगे आपका, तो जिसे harmonic function है, वो Cartesian polar coordinate का, दोनों के लिए होता है, फिर method to find analytic function, function method होता है, मतलब हमें u दिया होगा, और हम भी क्या करेंगे, आपका find out करेंगे, इनलेक्टिक function, इसाट फाइनलेक्टिक function, वा उसी मिलसं थमसं मेथड, अब आते हैं, उनिट 5 में, तो उनिट 5 की जबात करेंगे हम, उनिट 5 की जबात करोगे, तो इनिट 5 के topic के हम जदी discuss करते हैं, थोड़ा सा PPT और भी वीडियोज का है, मैं ले चलता हूँ last में, यह एक्शली बीच में PPT जो है, ब्लैंक पेज नहीं थे, यह objective question है, electrical के वीडियोज में यह cover होंगे, लास्ट जो उनिट है, उनिट 5 है, उसके भी topic में आपको discuss कर दे रहा हूँ, जदी आप इन topic को अच्छे से कर लेते हो, तो पूरा paper आपका क्या हो जाएगा, solve हो जाएगा, और आपको maximum mark जो क्या करोगे, आप gain कर लोगे, तो जदी यूनिट 5 के इसी लेवस की बात करेंगे, तो उसमें हमारा क्या है, Taylor series है, Luren series है, जदी CDU theorem हम कैसे find करते हैं, यह हमारा है, तो यूनिट 5 टॉपिक हमारा, यूनिट 5 टॉपिक की बात करें हम, करें करें, तो यूनिट 5 के टॉपिक में हमारा जो टॉपिक आएंगे, इसमें जदी में बात करो, इसी में बात कर लो, लिव इंस इरिज कर दो रिसीडीव थिरम में जो रिसीडिव थिरम है वह बहुत ही इंपटेंट है और जदि आप रिसीड़िव थिरम टेलर्स कर लो लुषैज कर लो और जो आपका evolution of real integral of integration 0 to 2 pi f cos theta, sin theta d theta and integration of minus infinity to infinity f x dx कर लेते हो, तो पूरा paper आपका क्या हो जाएगा, solve हो जाएगा, okay, thank you.